हॉलीवुड की एक बड़ी ही मशहूर फिल्म है एवेंजर्स, जिसने कमाई के मामले में दुनिया की सभी फिल्मों को काफ़ी पीछे छोड़ दिया है। और फिल्म के कैरेक्टर्स लोगों के बीच में इतने ज़्यादा पॉपुलर हैं कि कभी-कभी तो शक होने लगता है कि आयरन मैन वगैरह कहीं असली तो नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं क्या लगता है इंडिया में एवेंजर्स जैसी फिल्म बन सकती है क्या? आप बोलेंगे कैसा मजाक है, कहाँ हॉलीवुड की टेक्नोलॉजी और कहाँ बॉलीवुड का नेपोटिज्म। फालतू के सपने देखने में सिर्फ समय बर्बाद होता है और दिल टूट जाता है वो अलग। तो भैया ज़रा रुकिए, ठहर जाइए, दोबारा सोच लीजिए, क्योंकि जिस तरीके से आसमान में छेद तो नहीं हो सकता, लेकिन एक पत्थर को तबीयत से उछालने में कोई बुराई है क्या? ठीक वैसे ही इंडियन सिनेमा में एक ऐसी फ्रेंचाइज की शुरुआत होने वाली है जिसमें वही सुपर हीरो फिल्मों वाले इमोशंस हैं, रोंगटे खड़े करने वाले एक्शन सीन्स भी हैं और हाँ, आसमान में उड़ते हुए इंसान भी नजर आएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Diksha, welcome to trailer review of Sooryavanshi. Film में इस बार आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन सुपर कॉप नजर आने वाले हैं, जिसमें सिंघम और सिम्बा के बाद अब sooryavanshi की भी एंट्री होने वाली है। बस फर्क इतना सा है कि सिम्बा और सिंघम की लड़ाई थोड़ी पर्सनल थी, लेकिन sooryavanshi की जंग काफी इंटरनेशनल होने वाली है। कहानी में इस बार टेररिज्म जैसे सेंसिटिव इशू को फोकस में डाला गया है, जिससे हम सिर्फ फिल्मों में नहीं बल्कि असली दुनिया में भी लड़ाई लड़ रहे हैं। मुंबई में हुए कुछ रियल लाइफ इंसिडेंट्स को बेस बनाकर एक खतरनाक स्टोरी लाइन तैयार की गई है। हिट फिल्मों की गारंटी बन चुके अक्षय खिलाड़ी कुमार फिल्म में लीड रोल करते हुए नजर आएंगे, जो मुंबई पुलिस के जांबाज पुलिस ऑफिसर का कैरेक्टर प्ले करने वाले हैं। ये उन खास देशभक्तों में से एक होंगे जो खुद की जान और परिवार की भलाई से पहले देश के बारे में सोचते हैं और बदले में कुछ बिना उम्मीद किए अपनी पूरी जिंदगी देश के नाम कर देते हैं। ट्रेलर में डाले गए एक्शन सीन्स को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म पूरे तरीके से एक मास एंटरटेनर होने वाली है, जिसका सबसे बड़ा मकसद लोगों के फेस पर स्माइल लाना होगा। यकीन मानिए, इस बार थिएटर में सीटियों और तालियों के शोर का नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बन सकता है। लेकिन एंटरटेनमेंट के साथ साथ फिल्म की कहानी में एक सोशल मैसेज भी छुपा हुआ है, जिसका डायरेक्ट कनेक्शन रिलीजन के नाम पे होने वाले भेदभाव के साथ जुड़ा हुआ है। एक सबसे बड़े झूठ के ऊपर से भी पर्दा उठाया जाएगा, जो सिर्फ लोगों के नाम के पीछे लगे हुए सरनेम के आधार पे उनको नीचा दिखाने का हक दूसरों को देता है और मासूम लोगों को एक दूसरे के खिलाफ करने के लिए धर्म का गंदा खेल खेला जाता है। बाकी फिल्म के डायरेक्टर Rohit Shetty हैं, तो आप समझ लीजिए कि कार, हेलीकॉप्टर, Akshay Kumar हर कोई जमीन से आसमान तक का सफर पूरा करेंगे। बस अब आप साइंस को लेकर बीच में मत आना, क्योंकि एवेंजर्स देखते वक्त इसको हम बड़ी चालाकी से नजरअंदाज कर देते हैं, तो इंडियन फिल्मों के साथ भेदभाव करना गलत बात है। लंबे वक्त के बाद अक्षय और कैटरीना की जोड़ी वापस लौटने वाली है और ट्रेलर में दोनों की बॉन्डिंग काफी स्पेशल नजर आ रही है। फिल्म में कैटरीना इमोशंस डालने का काम करेंगी और हो सकता है कि sooryavanshi की लाइफ का कोई बड़ा ट्विस्ट इनके साथ जुड़ा हो, जो फिलहाल ट्रेलर में चालाकी के साथ गायब कर दिया गया है। मुझे पर्सनली फिल्म में डाले गए नेगेटिव कैरेक्टर्स की कास्टिंग काफी मजेदार लग रही है, जिसमें जैकी श्रॉफ विलन्स के लीडर होने वाले हैं और इनका साथ देने के लिए निकेतन धीर जैसे टैलेंटेड एक्टर को भी कास्ट किया गया है। लगता है इस बार लड़ाई आर या पार वाली होगी। देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि रणवीर और Ajay Devgn को फिल्म में कितना इंपॉर्टेंस दिया जाता है।
फिल्म की कहानी ज़रूर sooryavanshi के इर्द गिर्द घूमने वाली है, लेकिन सिम्बा और सिंघम को नज़रअंदाज कर पाना मुश्किल काम है। बस एक छोटी सी शिकायत मुझे फिल्म में डाले गए कंप्यूटर इफेक्ट से है, जिनको शायद थोड़ा और रियलिस्टिक बनाया जा सकता था, क्योंकि पैसा खर्च हो ही रहा है तो थोड़ा और कर लीजिए, क्या पता हमारी इंडियन फिल्मों को भी किसी दिन हॉलीवुड के नज़दीक आने का मौका मिल जाए। लेकिन एक डर जो मुझे सबसे ज़्यादा सता रहा है कि फिल्म के साथ करण साहब का भी कनेक्शन जुड़ा हुआ है, और आप तो जानते ही हैं कि करण साहब सोने को छूकर भी पत्थर बना सकते हैं। बस दुआ करिएगा कि इस बार Akshay Kumar की दमदार परफॉर्मेंस को करण साहब की कहीं बुरी नज़र ना लग जाए। तो बस इंतज़ार करिए 24 मार्च 2020 का, जब अक्षय साहब एक बार फिर से आपका बैंक बैलेंस थोड़ा कम करने वाले हैं और थिएटर में आपको एक और ब्लॉकबस्टर फिल्म तोहफे में देने वाले हैं। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतज़ार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.